Hello friends, welcome back to my YouTube channel PnV Education. और आज की इस वीडियो में आप सभी को हम बताने वाले हैं अपना जर्नी। मेरा Photography फील्ड में जो भी तीन चार साल का एक्सपीरियंस है, 2022 से लेके आप सभी को 2024 तक का सफ़र को शेयर करने वाले हैं कि हम लोग हम किस तरह से काम किए हैं, कहाँ पे हम मेहनत किए हैं, क्या सीखे, क्या नहीं सीखे, कहाँ पे दिमाग लगाना चाहिए, कहाँ पे नहीं, वो सारा कुछ आप सभी को बताने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिएगा बिना स्किप किए। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे आगे आप सभी को हम ये बताना चाहते हैं कि काफ़ी लोग हमसे पूछते हैं कि अच्छा भैया आप इतना पैसा कैसे अर्न कर लेते हैं, हम लोग भी तो काम कर रहे हैं इसी फील्ड में। और बहुत लोगों का मानना है कि हम तो आठ साल, चार साल, पाँच साल से यहाँ पे हैं और आपका मात्र तीन साल ही हुआ है, तो आप क्या ऐसा करते हैं जो हमसे ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं। मेन मकसद यही है कि आप मेरे से पैसा ज़्यादा कैसे कमा रहे हैं, उसी का सल्यूशन आप सभी को हम देने वाले हैं कि हम अपना टाइम टेबल को किस तरह से फॉलो करते हैं, मेरा थिंकिंग क्या है, मेरा विज़न क्या है, मेरा टारगेट क्या है और हम किस तरह से काम करते हैं। तो आप लोग भी ध्यान से सुनिए। अगर आप लोग ये चीज़ नहीं कर रहे हैं तो करना स्टार्ट कीजिए। अगर आप लोगों को मेरे जैसा पैसा कमाना है या फिर अच्छा खासा आप सभी को नाम बनाना है या फिर अच्छा खासा एक ब्रांड बनाना है, तो क्या आप लोगों का थिंकिंग होना चाहिए, क्या आप लोगों का माइंड सेट होना चाहिए, क्या आप लोगों का वर्किंग होना चाहिए, सारा कुछ आप सभी को हम बताने वाले हैं एक एक करके। सबसे आगे हमें अपना जर्नी के बारे आप सभी को शेयर कर देते हैं कि हम Photography फील्ड पे लगभग दो हज़ार बाईस से आए थे, ठीक है। इससे पहले हमको इंटरेस्ट था, इससे पहले हमको कैमरा से लगाव था, जिसके कारण हम ब्लॉगिंग किया करते थे और ब्लॉगिंग करने के ही मकसद से मैंने ये कैमरा को परचेज़ किया था, जिससे ये वीडियो आप लोग देख रहे हैं। और यहीं से मेरी शुरुआत होती है Photography फील्ड पे, Photography से लेके स्टूडियो क्रिएट तक करने का। तो आगे ऐसे ही एज यूजुअल जैसे हर एक कोई करता है उस तरह से हम भी ब्लॉगिंग करते थे, वीडियोस पे व्यूज़ नहीं आते थे, अलग-अलग जगह जाते थे। एक्चुअली हम लोग ट्रैवलिंग वगैरह उतना ज़्यादा नहीं करते थे क्योंकि पैसे का दिक्कत था उस टाइम, तो मतलब कहीं पे सफ़र नहीं कर पा रहे थे प्रॉपर। यही गांव घर में ही जिस तरह से अपना लाइफ है उसको दिखा रहे थे, लेकिन लोगों को पसंद नहीं आने लगा, लोग देखना नहीं चाहते थे। तो मैंने उसको धीरे-धीरे स्किप कर दिया और फिर हम Photography फील्ड पे धीरे-धीरे इंटर कर गए। अब Photography फील्ड पे हमको लाने वाला एक आज भी मेरे साथ है, अगर कुछ भी मेरे को करना होता है तो एक बार उससे हम इंक्वायरी ज़रूर करते हैं। मेरे पास कोई वेडिंग का डेट भी आएगा कि नहीं इस डेट पे वेडिंग है तो हम एक बार उसको फ़ोन करते हैं, इस डेट पे ऐसे ऐसे काम है, क्या बजट होना चाहिए, क्या काम लेना चाहिए, नहीं लेना चाहिए, होगा कि नहीं होगा। तो वो एक्चुअली मेरी मासी के शादी पे आया हुआ था और वो लोग आगे से Photography कर रहे थे। तो उस दिन उससे मेरे को भेंट हुआ। उस टाइम हम ब्लॉगिंग करते थे, तो हम ब्लॉगिंग अपना कर रहे थे तो वो मेरे को देखा और सेम डे उसी दिन हम कैमरा को परचेज़ किए थे। प्लानिंग कर रहे थे कि हमको लेना है कैमरा, बट पैसे का दिक्कत था, तो धीरे धीरे इकट्ठा करके लास्ट में मैंने जिस दिन शादी था लगन के दिन, उसी दिन मैंने कैमरा को परचेज़ किया। कैमरा तो परचेज़ हो गए, उसके बाद उनको दिखाएं, बोले ये तो बहुत अच्छा कैमरा आपने ले लिया है। तो फिर हम एज यूजुअल वो अपना काम वाम करके चला गया, बस उसका कॉन्टैक्ट नंबर मेरे पास आ गया, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर उसके पास चला गया। एक आध बार महीना में एक दो बार बात हो जाता था, उसी तरह चलता रहा। फिर उन्होंने ही हमको सजेस्ट किया, क्यों नहीं आप वेडिंग फील्ड पे आ जाते हैं, वेडिंग फील्ड पे आइए, अच्छा खासा पैसा आप सभी को देखने को मिलेगा, अच्छा खासा पैसा यहाँ से कमा लेंगे, आपके पास कैमरा भी है, आप कैमरा को यूज करने सीखिए, फिर जो कुछ दिक्कत होता है हम है ना बैक सपोर्ट के लिए। तो बोले अच्छा देखते हैं। तो मैंने क्या किया ना, Photography फील्ड पे डायरेक्ट हम इंटर नहीं कर गए, हम Album Design करने लगे। Album Design हमको कहीं से देखने को मिला था कि एल्बम कुछ इस तरह से डिज़ाइन होता है, तो कोई बताने वाला नहीं था, अगर किसी के पास जाते थे तो नहीं बताता था। फिर हम youtube पे सर्च किए, youtube में सर्च किए कि Album Design किस तरह से होता। प्रॉपर एक महीना टाइम लग गया हमको समझने में कि किस तरह से Album Design होता है, उसका क्या सॉफ्टवेयर होता है, कौन सा कंप्यूटर में चलता है, समझ रहे हैं ना। फिर धीरे धीरे हम, मेरी जो भांजी थी उसका मैंने Album Design किया एक दस सेट का, तो दिखाएं लोगों को, तो बोला नहीं ये तो सिंपल है, और उस तरह से नहीं था कुछ, मेरे पास डिज़ाइन वगैरह भी नहीं था। तो हम किए, अच्छा लगा, अपने अकॉर्डिंग कर रहे थे, हमको मार्केट से कोई लेना देना था नहीं क्योंकि हम मार्केट में थे ही नहीं। फिर मैंने एक वीडियो कहीं से देखा और वो पीएचडी सेल कर रहे थे, यानी कि डिज़ाइन सेल कर रहे थे, तो उसको मैंने पे कर दिया, दो हज़ार से तीन हज़ार के समथिंग लगा था, तो मैंने उसको पे कर दिया और उससे मैंने डिज़ाइन मंगवा लिया। अब फिर हम क्या किए, एक स्टूडियो वाले के पास गए, स्टूडियो वाले के पास गए कि हम ऐसे ऐसे Album Design करते हैं, तो आप मेरे को काम दीजिए, आपको हम करके देते हैं, अगर आपको अच्छा लगेगा तो आप हमको पेमेंट कीजिएगा, अदरवाइज़ फिर आप कहीं जहाँ से करवा रहे हो वहीं से करवा लीजिएगा। तो हम उसको करके दिए, और करके हम किस तरह से दिए, पंद्रह दिन लग गया था हमको तीस सीट का एल्बम रेडी करने में, मतलब एक घंटा में हम एक सीट एल्बम को रेडी करते थे।
इतना ज़्यादा समय लगता था स्टार्टिंग में। तो फिर धीरे धीरे करते करते वो हमको बहुत ज़्यादा काम देने लगे। उसके बाद फिर धीरे धीरे मेरा नेटवर्क बढ़ता चला गया, धीरे धीरे काम करते रहे, लोगों को पसंद आते रहा और लोगों से मिलते रहे। इस तरह से मेरा एक नेटवर्क बन गया Album Design को लेकर के। अभी तक हम Photography नहीं करते थे, Album Design करते रहे। उसका बाद फिर एक बंदे ने हमको बोला कि आप फ़ोटो खींच लोगे? हम बोले हाँ देखते हैं, ट्राई करते हैं। तो हम फ़ोटो खींचने के लिए चले गए। फिर फ़ोटो खींचे तो उसको पसंद आ गया, नहीं आप तो अच्छा फ़ोटो खींच लेते हो, एज ए बिगनर आप तो बहुत अच्छा से फ़ोटो क्लिक कर रहे थे। बोले हाँ मेरे पास कैमरा है तो कैमरा का जो कुछ भी नॉलेज है वो हमको पता है, इसके अकॉर्डिंग हम खींच लिए। तो बोला नहीं आप अच्छा काम कर रहे हैं। फिर हम Photography भी करने लगे धीरे धीरे, ज़्यादा नहीं, धीरे धीरे जहाँ पे मतलब डेट बहुत ज़्यादा वाइकल रहता था उस टाइम हम जाते थे और लोगों से इस तरह से नेटवर्क बढ़ता चला गया। फिर अब हम सोचे कि नहीं अब अपने काम को आगे बढ़ाना है, पैसा और कमाना है। फिर मैंने कैमरा परचेज़ करा। मैंने दो कैमरा परचेज़ करा, एक कैम रिकॉर्डर जो कि Videography के लिए और जेड सिक्स टू किया मैंने जो कि Photography के लिए। उसके बाद इसके बीच पे बहुत लोगों से मेरा जान परिचय हो गया था, बहुत लोगों से मतलब अच्छा बॉन्डिंग बन चुका था और मेरे साथ लगभग तीन चार लड़का जुड़ चुके थे। तो बोले नहीं अब हमको इन्वेस्ट करना चाहिए। ये आपको 2024 की बात बता रहे हैं, उधर जो 22 और 23 हम खुद पे काम किए, एक रुपया कहीं भी इन्वेस्ट नहीं किए थे, किए थे लेकिन वही सिस्टम एक लिए थे बस, उसी में कैमरा लिए, उसके बाद एक सिस्टम लिए Album Design के लिए। फिर नेटवर्क बढ़ता रहा तो हम 2024 में दो कैमरा को परचेज़ किए। फिर काम उठाने लगे, धीरे धीरे काम लेने लगे। इसी तरह से चलता रहा। जो मेरे फ्रेंड थे जो हमको लाया था वही बोला कि आप इन्वेस्ट कीजिए या फिर हम इन्वेस्ट करें, दोनों में से किसी एक को तो इन्वेस्ट करना पड़ेगा, अगर नहीं कीजिएगा तो फिर हम लोग ग्रो नहीं करेंगे। उसके बोलने से हम मैंने इन्वेस्ट कर दिया, ठीक है। अब काम बहुत अच्छे तरीके से चल रहा है, अर्निंग भी बहुत अच्छे तरीके से आ रहा है, ठीक है। इसी तरह मेरा सफ़र रहा, ठीक है। यह है Photography का सफ़र 2022 से लेके 2024 तक का। मैंने पहले Album Design कहते थे, उसके बाद Photography किए। ये आपकी बात हम बता दे रहे हैं, 2022 में मैंने पूरा एल्बम ही डिज़ाइनिंग किया, 2023 में Photography किया, फिर 2024 में मैंने अपना स्टूडियो क्रिएट कर दिया, ठीक है। और अभी 2024 अभी तो ऑफ सीजन है तो काम ठप है, लेकिन नवंबर आ ही रहा है, ज़्यादा समय बचा नहीं है। नवंबर से फिर काम बहुत ज़्यादा भयानक तरीके से चलने वाला है, फिर पैसे की बारिश होने वाली है। तो ये रहा मेरा सफ़र, जो कि 2022 से 2024 तक का मेरा सफ़र है। अब आप सभी को बताते हैं हम अपने बारे में, हम क्या करते हैं, हम यहाँ तक कैसे पहुँच गए हैं। काफ़ी लोग नहीं पहुँच पाया। तो देखिए, मेरा मॉर्निंग होता है सुबह सुबह, वो है साढ़े पाँच बजे। हम साढ़े पाँच बजे उठ जाते हैं, आधे घंटे में फ्रेश हो जाते हैं। छः बजे हम चल जाते हैं जिम। जिम से आते आते हमको समय हो जाता है आठ। फिर फ्रेश होते होते बज जाता है नौ। पूजा वूजा करते हैं, नाश्ता करते करते हो जाता है दस। ठीक है, दस बजे प्रॉपर हम बैठ जाते हैं पढ़ाई करने के लिए। पढ़ाई इन द सेंस एकेडमिक की भी पढ़ाई करते हैं और हम एक्स्ट्रा नॉलेज भी लेते हैं बुक्स वगैरह से, कुछ अच्छी अच्छी किताब से। हो गई। फिर बारह बजे से स्टार्टिंग होता है मेरा डिज़ाइनिंग का काम, दो बजे तक होती है। उसके बाद फिर हम एक घंटे का ब्रेक लेते हैं खाना खाने के लिए। उसके बाद फिर दो घंटे का हम अपना यूट्यूब पे समय देते हैं। दो घंटे पाँच बज गया, तीन से पाँच। फिर पाँच बजे से लेके सात बजे तक हम अपना डिज़ाइनिंग वाला काम कर लेते हैं। ये हो गया डिज़ाइनिंग का काम सात बजे तक। फिर सात से नौ हम अपना स्टडी को समय देते हैं। दो घंटे की स्टडी कर लिए फिर से। फिर बच गया नौ बज गया, एक घंटे का ब्रेक लेते हैं जिसमें खाना वाना खाना होता है, डिनर वगैरह कर लेते हैं। उसके बाद फिर जो दस बजता है, दस बजे से लेके बारह बजे तक फिर हम Album Design को समय देते हैं। हो गया आपका बारह, बारह बज गया। बहुत ज़्यादा अगर नींद ऊंद नहीं आया, थोड़ा बहुत मोबाइल वगैरह चला लेते हैं, नहीं तो फिर हम अपने यूट्यूब वीडियोस वगैरह जो भी एडिट करना रहता है वो एक दो बजे तक ख़त्म कर देते हैं। उसके बाद फिर सो जाते हैं, फिर सो के उठते हैं वही साढ़े पाँच बजे। इसी तरह से मेरा रूटीन चलते रहता है। अब देखिए आप लोग कहाँ पे गलती करते हैं। आप लोग सबसे आगे तो अपने शरीर पे समय नहीं दे रहे हैं, दूसरा आप लोग पूजा नहीं कर रहे हैं, तीसरा आप लोग क्या है ना कि स्टडी नहीं कर रहे हैं, चौथा आप लोग सीखने पे समय नहीं दे रहे हैं अपना जो भी फील्ड है। लेकिन ये चारों काम हम करते हैं, बस इसी के कारण आज आप लोग से हम आगे हैं और आज आप लोग मेरे से पीछे हैं। आज आप लोग से हम ज़्यादा पैसा कमाते हैं और आप हमसे कम पैसा कमाते हैं। बस यही चार चीज़ के चलते। अगर ये चार चीज़ आप लोग भी इम्प्लीमेंट कर दीजिएगा तो आप भी अच्छा खासा पैसा कमा रहे होंगे और साथ में अपना नाम, स्टूडियो, ब्रांड भी बना सकते हैं। बस ये आप चार चीज़ को स्टार्ट कर दीजिए, फिर देखिए आप भी किस तरह से ग्रो करते हैं विद इन टू ईयर्स। तो आज के लिए बस रखते हैं इतना ही। आई होप कि ये वीडियो आप सभी को अच्छा ही लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आप सभी से इसी तरह किसी अच्छे वीडियो के साथ। अभी के लिए bye bye, have a nice day.